Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you so much मेरे पुराने वीडियोस को पसंद करने के लिए। आज का मेरा जो वीडियो है वो है broccoli के ऊपर, broccoli के प्रोसेस स्टार्टिंग से लेकर एंड तक, हार्वेस्टिंग तक का ये वीडियो है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और gardening से अगर आपको थोड़ी बहुत भी मेरी मेरी जो gardening है अगर उससे आपको थोड़ी बहुत भी इंस्पिरेशन मिलती है तो प्लीज़ आप भी kitchen gardening शुरू करें, बहुत अच्छी फीलिंग आती है। सो, आज का ये जो वीडियो है, जैसे मैंने कहा broccoli के ऊपर है। सो, broccoli बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं इस वेजिटेबल के अंदर। हेल्दी है, खाने में बहुत आ, मतलब टेस्ट भी अच्छा आता है और साथ ही साथ इसको ग्रो करना बहुत इजी है। जब आप broccoli को ग्रो करते हैं तो पहले या दूसरी बार में ही वो प्रोसेस जैसे जैसे आप फॉलो करते हैं, हम धीरे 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 अपने आप चीज़ें सीख जाते हैं। ये मेरी जो broccoli है, डेफिनेटली जब मैंने ग्रो की स्टार्टिंग से एंड तक मुझे कुछ इसमें लर्निंग्स भी मिली जो कि मैं नेक्स्ट टाइम जब करूँगी तो उन चीज़ों को ध्यान में रखूँगी। और मेरी सबसे बड़ी लर्निंग है कि broccoli को छोटे नहीं, एक बड़े कंटेनर में ग्रो करना चाहिए। लेकिन फिर भी मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला और मेरे पास तकरीबन 25 से 30 broccoli के प्लांट्स थे। मैंने ये बहुत बाद में शूट किया जो मैं अभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कुछ मेरी पत्ता गोभी है, कैबेज है, टमाटर है मेरे kitchen garden में। एक्चुअली ये मेरा टेरेस गार्डन है। और ये देखिए, बहुत बार ऐसा होता है जब हम broccoli के हेड को हार्वेस्ट कर लेते हैं और उसके पूरे प्लांट को हम हटाते नहीं हैं, तो उसमें अभी मेरे इस प्लांट में तकरीबन सात से आठ छोटे-छोटे हेड बन गए हैं। तो अगर आपके पास स्पेस की कमी ना हो तो आप broccoli के मेन हेड को जब हार्वेस्ट कर लेते हैं तो उसको छोड़ दीजिए प्लांट को, उसमें धीरे-धीरे दूसरे हेड जो है वो बन जाएंगे। लेकिन अब मैं, मेरे पास छोटे-छोटे ये हेड बन भी गए हैं। अब मैं इसको इस प्लांटर से निकाल दूंगी क्योंकि इसमें मैंने टमाटर का पौधा लगाया हुआ है और जब तक ये नहीं निकलेगा टमाटर की ग्रोथ जो है वो अच्छी नहीं होगी, तो इसलिए अब मैं इसको यहाँ से निकाल दूंगी। दूसरा, आपके गार्डन में आपके प्लांट्स के जो पत्ते पीले होते जाते हैं, जो लीव्स जो हैं वो पीली पड़ जाती हैं, उनको फेंकने की बजाय सबसे बेस्ट होता है आप उनको तोड़ के वापस आप आपके उसी कंटेनर में डाल दें।
और वो ही आपके प्लांट को खाद देने में हेल्प करते हैं, आपकी मिट्टी को पोरस बनाने में हेल्प करते हैं। ये जो आप मेरी broccoli का बहुत ही अच्छा जो रिजल्ट आप देख रहे हैं, उसका सबसे बेस्ट मूल मंत्र जो है वो डेफिनेटली मैं वीडियो के एंड में बताऊंगी कि मैंने क्या fertilizers यूज़ किए जिसकी वजह से इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आया। समय समय पर दिए हुए लिक्विड fertilizers जो हैं या फिर गोबर की खाद है, वो आपके प्लांट को ग्रो करने में बहुत हेल्प करते हैं। और एक मेरा जो सबसे सबसे मेन जो फर्टिलाइज़र है जिससे मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, वो मैं वीडियो के एंड में ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी और डेफिनेटली आपको आपकी vegetables ग्रो करने में वो टिप जो है ज़रूर हेल्प करेगा। अब ये देखिए, एक अच्छे मेरे broccoli के हेड बने हुए हैं और क्योंकि मेरी बहुत ही छोटी सी फैमिली है तो मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ सफिशिएंट होता है। और मुझे बहुत खुशी मिलती है जब मैं अपने ग्रो किए हुए मैं खुद उगाती हूँ, उनको हार्वेस्ट करने में और उनको यूज़ करने में जो खुशी मिलती है, शायद मुझे वो खुशी किसी और चीज़ में ना मिले। तो अगर आपको मेरे वीडियोस देख के थोड़ी सी भी इंस्पिरेशन मिलती है, थोड़ा सा भी आपको लगता है कि नहीं हमें भी, हम भी कर सकते हैं, हमारे पास स्पेस है, तो प्लीज़ कीजिए। gardening एक थेरेपी की तरह काम करती है, आपका डे बहुत अच्छे से यूटिलाइज होता है। ये देखिए, ये एक थर्माकोल के कंटेनर के अंदर मैंने ग्रो किए हुए हैं और इनके बहुत अच्छे हेड बने। ये बहुत छोटे नहीं दिख रहे होंगे शायद छोटे, लेकिन इनके हेड जो है नॉर्मल साइज़ के हेड बने हुए हैं broccoli के। और लुक एट दिस, कितना कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। और ये मैं इसलिए जल्दी जल्दी अब बहुत सारे हार्वेस्ट कर रही हूँ क्योंकि अगर मैंने इनको और ज़्यादा टाइम के लिए छोड़ दिया तो फिर इनके अंदर फ्लावर बनने शुरू हो जाएंगे, उसके बाद फिर आप उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। ये ज़रूर ध्यान रखने वाली बात है। दूसरा, मैंने एक जो गलती की वो मैंने स्पेस बहुत कम दिया, क्योंकि जब आप पौध लगाते हो तो इतना अंदाज़ा नहीं होता, और क्योंकि पत्ता गोभी है या broccoli है, ये फैलते बहुत हैं। जब फैलते हैं तो इनको जगह चाहिए और हमेशा बड़ा कंटेनर चूज करें, क्योंकि बड़े कंटेनर में जो है स्पेस मिलता है। रिच मिट्टी आप जब सॉइल तैयार करते हैं तो पौधे को भरपूर पोषण मिलता है। और ये देखिए, मैंने जो सबसे बेस्ट किया वो मेरे जितने भी, जैसे जिसमें तुलसी थी गमले, मेरा दूसरा प्लांट लगा हुआ था, उन सब में मैंने जो आ, सबसे बेस्ट काम किया कि मैंने एक एक पौध, क्योंकि मेरे पास बहुत बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने एक एक पौध जो है अपने सभी गमलों में मैं लगा रही थी उस टाइम। और अब देखिए, अब मुझे इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है।
ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा बड़े तो नहीं हो पाए क्योंकि इसमें मल्टी क्रॉपिंग वाली चीज़ है। इसमें टमाटर का भी प्लांट लगा हुआ है, इसमें पालक भी लगा हुआ है, किसी में एलोवेरा के साथ टमाटर लगा हुआ है, किसी में बैंगन के साथ गोभी और गोभी के साथ साथ कसूरी मेथी। ये देखिए, इसमें कसूरी मेथी भी मैंने डाल दी थी और broccoli के की पौध जो बच गई थी वो मैंने इनमें लगा दी। तो अगर आपके पास स्पेस की कमी ना हो तब तो आप अच्छे से बड़े-बड़े कंटेनर्स में लगाइए। जब भी मुझे चाहिए होता है मैं सिर्फ अपनी छत पे जाती हूँ, एक या दो broccoli मैं हार्वेस्ट करती हूँ और सैलेड में या सब्जी किसी भी रूप में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और हेल्दी तो है ही है क्योंकि फुली ऑर्गेनिक है। कोशिश करें आपके पास जितना भी स्पेस है उस स्पेस में आप अपने लिए ग्रो करें, क्योंकि इससे बेस्ट बात कुछ नहीं हो सकती। और आप देख रहे हैं मेरे हर गमले में, किसी में जिसमें टमाटर है तो साथ में अनियन मैंने लगाई हुई है। तो और ये कोई बहुत महंगे कंटेनर्स नहीं है, बहुत ही इकोनॉमिक फ्रेंडली मेरे <laughs> कंटेनर्स हैं। मेरे को जो मिलता है, जो खाली मिलता है, और मुझे ट्रस्ट मी, मुझे उसी में सबसे अच्छा लगता है। मुझे बहुत ज़्यादा पैसे वेस्ट करके gardening करने में कोई मज़ा नहीं आता। मज़ा तब आता है जब आप किसी वेस्ट चीज़ को यूटिलाइज। ओके, तो अब टाइम है वो बेस्ट टिप जानने का, वो है सरसों की खली या तिल की खली। सरसों की खली और तिल की खली को मिक्स करके आप उसको पानी में भिगो दें 48 घंटे के लिए, और वो जब आप अपने प्लांट्स में देते हैं तो फ्रूटिंग जो है वो बहुत अच्छी होती है, वो जादू की तरह आपके प्लांट्स में काम करती है। Thank you so much. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे साथ बने रहें। Thank you.